मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नर्सरी में हिंदी और हमारा पाठ होगा व्यंजन वर्ण। बच्चों, इसके पहले हम लोग व्यंजन क से व्यंजन ठ तक पढ़ चुके हैं। आज हम इस पाठ में पढ़ेंगे व्यंजन ड और व्यंजन ढ। ठीक है, चलिए हम देखते हैं व्यंजन ड से बने शब्द। बच्चों, ये क्या है? ये है ड। क्या है? ड। ड से क्या होता है? इस चित्र को देखिए, बताइए क्या चीज का चित्र है बच्चों? अरे वाह, वेरी गुड, ये है डमरू। तो ड से क्या होता है? डमरू। ड से डमरू। आइए आगे ड से देखते हैं कि और ड से क्या क्या होता है। इस चित्र को देखिए, ये क्या चीज का चित्र है बच्चों? ये है डंडा। तो ड से डंडा, ड से डाकिया और ड से डलिया। देखें हम लोग ना, एक व्यंजन वर्ण से चार चार शब्द। ड से डमरू, ड से डंडा, ड से डाकिया और ड से डलिया। ठीक है, चलिए आगे व्यंजन वर्ण जो है वह है ढ। क्या है बच्चों? ढ। ठीक है, ढ से क्या क्या होता है चलिए पढ़ते हैं। तो आप इस चित्र को देखिए और बताइए ये क्या चीज़ का चित्र है बच्चों? ये है ढक्कन। तो ढ से क्या होता है? ढ से होता है ढक्कन। और आगे देखिए, देखते हैं कि ढ से क्या क्या होता है। तो ढ से ढाल। ये क्या है बच्चों? ढ से ढोलक। और ढ से क्या होता है? ढपली। क्या होता है? ढपली। ठीक है, तो देखें ना हम लोग एक व्यंजन वर्ण से चार चार शब्द। ढ से ढक्कन, ढ से ढाल, ढ से ढोलक और ढ से ढपली। ठीक है, चलिए अब आप इसे पढ़िए। और ये जो आपको दिए गए हैं ना बिंदु, इसे आपको मिलाते हुए इसके ऊपर कलर पेंसिल से टेन टाइम्स लिखना है, ठीक है। इसे आपको इस बिंदु को मिलाते हुए टेन टाइम्स इसके ऊपर पेंसिल चलाना है, ठीक है। ड के ऊपर भी और यहाँ ढ के ऊपर भी, ठीक है। तो चलिए अब आप इसे कंप्लीट कीजिए। ये है आज का आपका होमवर्क।